दोस्तों नमस्कार आज से कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि माचीस का बिजनेस कैसे कर सकते हैं और कैसे बनता है माचीस में पही चीज उस मीडियों में किलियर किया था उस पर काफी सारा प्यार मिला है और काफी कमेंट पर मिला है कि सर जड़ा बताई है उसके बार ने पूरे डिटेल से हम करना चाहते हैं कौन सी मसीन है तो दोस्तों इसमें मसीन की जिरुवत नहीं है मा बढ़िया जलता है उसको क्योंकि यह जल लंसील लकड़ी है और यह हर जगा नहीं होता है कहीं कहीं जगों पर होता है ठीक है तो मैंने इसको लाया था एक जगा से और वहां से मैं यह वीडियो सूट करने के लिए लाया था तो आप देख सकते हैं कुछ इस परकार से होती नहीं है और यह जो चीज है यह बीज बोया जाता है और आप इसको उगा सकते हैं आप देख सकते हैं मैंने बड़ी जूम करके आपको दिखा रहा हूं आप पास में जा करके ताकि आपको किलियर समझ लिए आप देख सकते हैं यह देख रहे हैं इसका बीज होता है और यह प बनते हैं लेकिन जो लकड़ी है यह इस लकड़ी से जो है इस माचिस का तयार किया इसमें मसाला लगा करके वो सरकार से परमिशन लेकर ही मतलब होता है और क्योंकि उसमें कुछ बारुदूगर लगते हैं कुछ ऐसे चीज़ लगते हैं जो मतलब जोलनसील होते हैं इसलिए सरकार से परमिशन लेना जरूरी है लेकर क्या आप कर सकते हैं मैं यही चीज़ बता रहा हूं कि इसी चीज़ का बनाते हैं माचिस और बाकी और शेमर की लगड़ी का भी बनता है और इसका भी बनता है वो अलग अलग फैक्टरी पर निवर करता है कि वह क्या चीज का बनाते हैं तो यह चीज कैसे बनता है किसί तरीके से बनता है कब पैदा होता है कितना खर्चा लगता है यगर यह सब जानना है तो आप मुझे कमेंट जबू कीजिगा और अगर माचिस के बारे में कुछ और जानकार चाहते हैं जैसे इस मतलब की यह जो लकड़ी है इसके बारे में कुछ और नौलेज चाहते हैं कि कैसे पैदा कर इसको आप घर पे पैदा कर सकते हैं बड़े आसानी से आपके थोड़ा बहुत खेत है वहां पे भी पैदा हो जाएगा और इसका बीज होता है और बीज के द्वारा य होते हैं जब यह सूख जाता है तब जो है यह इस तरह का इस परकार दिखता है पहले हरे कलर का होता है और हरा पहले होता है उसके बाद से इस रंग का होता है और तब यह हमारे काम की है इसको कुछ भी हम कर सकते हैं यूज में भी ले सकते हैं घरों में भी लगाते हैं वह आपकी सहाय तक लीज वीडियो को बनाते रहता हूं मेरे चनल पर नया है तो सस्क्राइब जूरू कीजिएगा क्योंकि सस्क्राइब करेंगे तभी नोटिफिकर्स आएगा और तभी आप मुझे मेरी वीडियो को देख पाएंगे ठीक है दोस्त तो आप कमेंट कीजिएगा कोई बात है तो कोई समस्य आये तो कोई दिक्कत आ रही है तो लाइसंस कैसे लेना होता है वो सब मैं बता दूँगा आपको वीडियो में बना करके तो थैंक्यू थन्यवाद